Hello everyone, so welcome to Jaidev Classes for JRF in political science. कैसे हैं आप सब? Friend, this is Meenakshi Singh और आज हम लोग यहाँ पर डिस्कस करेंगे मोस्ट इम्पॉर्टेंट MCQs. सो मैंने आप सभी को लास्ट क्लास में ये होमवर्क का क्वेश्चन दिया था और सभी बच्चों ने हालांकि इसका आंसर बिल्कुल करेक्ट दिया है, कुछ बच्चों का गलत था। Civil society versus political society जो ये डिस्कोर्स बताया वो रिफ्लेक्ट होता है किसकी राइटिंग में? ये पार्थ चटर्जी ने बताया था, ग्रेनविल ऑस्टिन ने बताया था, सुदीप्ता कविराज ने बताया था या फिर रुडोल्फ एंड रुडोल्फ ने। So right answer is option number B, Granville Austin. इसका जो राइट आंसर होगा तो वो क्या हो जाएगा? वो हो जाएगा आपका Granville Austin is the correct answer. तो ये ध्यान रखना, इसका right answer option number B हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एंड ऑफ आइडियोलॉजी जो है एसोसिएटेड है किससे? मैक्स वेबर से, फ्रांसिस फुकुयामा से, डैनियल बेल से या कार्ल मार्क्स से? ठीक है, तो ये बताना है end of ideology is associated with. So इसका राइट आंसर क्या होगा? इसका राइट आंसर जो हो जाएगा तो वो होगा आप लोगों का option number C, Daniel Bell. जब हम इसकी बात करते हैं, जब हम एंड ऑफ आइडियोलॉजी की बात करते हैं तो इसमें काफ़ी सारे थिंकर्स आते हैं, आपको पता होगा, है ना। मैंने आप लोगों को ये कराया भी है एंड ऑफ आइडियोलॉजी। अगर आपने अभी तक ये एंड ऑफ आइडियोलॉजी वाला कॉन्सेप्ट नहीं पढ़ा है तो आप लोग मेरे इन्हीं यूट्यूब पर, यूट्यूब चैनल पे जाके एंड ऑफ आइडियोलॉजी को देख सकते हैं। ठीक है, इसमें फ्रांसिस फुकुयामा और ये भी मैंने कराए थे आपको, एंड ऑफ हिस्ट्री बताते हैं वो, वो क्या बताते हैं, एंड ऑफ हिस्ट्री को बताते हैं, है ना। सो ये ध्यान रखना। जब हम एंड ऑफ आइडियोलॉजी की बात करते हैं, फ्रांसिस फुकुयामा से आपको क्या याद रखना है? फ्रांसिस फुकुयामा से याद रखना है end of history. Daniel Bell से याद क्या रखना है? डैनियल बेल से याद रखना है आपको एंड ऑफ आइडियोलॉजी, है ना। तो ये चीजें आप ध्यान रखिएगा। ठीक है, आगे चलते हैं हम लोग। हाँ, कॉल देखो, कुछ और चीजें भी बता देती हूँ। Open society and its enemies, है ना। देखो open society and its enemies किससे हैं? ये कार्ल पॉपर के हैं। देखो जब हम आइडियोलॉजी की बात करते हैं ना, एंड ऑफ आइडियोलॉजी के, तो दो तरीके के आ जाते हैं। एक तो एंड ऑफ आइडियोलॉजी को सपोर्ट करते हैं और एक एंड ऑफ आइडियोलॉजी को का अगेंस्ट ये विरोध करते हैं। तो एंड ऑफ आइडियोलॉजी को जो सपोर्ट करते हैं वो है डैनियल बेल। प्लीज ये नोट डाउन कर लेना नेम, डैनियल बेल बेल है। इनकी most important book end of ideology है, 1960 उसका ईयर है।
जे के गैलब्रेथ आते हैं, इनकी मोस्ट इंपॉर्टेंट बुक का नाम न्यू इंडस्ट्रियल स्टेट है। सिमोर लिपसेट आते हैं, जिनकी मोस्ट इंपॉर्टेंट बुक का आ, बुक है पॉलिटिकल मैन। और फिर आते हैं डैरेनडॉर्फ, इनकी है class and class conflict. उसके बाद देखो जो एंड ऑफ आइडियोलॉजी के अगेंस्ट हैं वो है रिचार्ड टिम्मस, सी राइट मिल और सी बी मैकपर्सन। ठीक है, तो ये आ जाते हैं, ध्यान रखना। I hope इतना आप लोगों को क्लियर हो गया होगा। Next question, so right answer is Daniel Bell, है ना, इसका right answer. End of ideology से रिलेटेड आपके कौन होंगे? डैनियल बेल होंगे। ठीक है, ये जो यहाँ पर दे रखा है बी, बी नहीं होगा आंसर, इसमें डैनियल बेल ही होंगे। ओके, तो ये ध्यान रखना। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि जो which among the following है साइन एनपीटी, तो नॉन प्रोलिफरेशन ट्रीटी को साइन किसने किया है, हस्ताक्षर किसने किए? इंडिया ने, पाकिस्तान ने, ईरान ने या इसराइल ने? तो देखो ये तीनों कंट्रीज कौन सी हैं? थ्रेशोल्ड कंट्रीज हैं, थ्रेशोल्ड। इनके पास न्यू, इनके पास कौन सी पावर है? इनके पास न्यूक्लियर है, है ना। तो यहाँ पर क्या बचा? ईरान। तो राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर सी ईरान। तो ये ध्यान रखना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, as per article 75 Indian constitution the council of minister shall be collectively responsible to house of the people, parliament, prime minister या प्रेसिडेंट। तो भारतीय संविधान की धारा 75 के अनुसार मंत्री परिषद इसके प्रति सामूहिक रूप से जिम्मेदार होगी। तो यहाँ पर राइट आंसर है आपका option number A, house of the people के प्रति। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका जो पॉलिटिक्स अमंग नेशन है, तो ये किसने लिखी थी? ई एच कार ने, हंस जे मार्गेंथाउ ने, हर्टमैन ने या पाल्मर पार्किंस ने? तो पॉलिटिक्स अमंग नेशन लिखी है हंस जे मार्गेंथाउ। हंस जे मार्गेंथाउ जो बात करते हैं तो वो बात करते हैं बेसिकली किसकी? इन्होंने कहा था कि भाई जो स्ट्रगल होता है ना इंटरनेशनल सिस्टम में, है ना, उस स्ट्रगल की जो रूट है वो ह्यूमन नेचर में है, है ना। यहाँ पर हमेशा पावर के लिए स्ट्रगल रहता है। ई एच कार की मोस्ट इंपॉर्टेंट बुक का नाम क्राइसिस वाली बुक है ना इनकी, ई एच कार। ठीक है, तो ये ध्यान रखना, ट्वेंटी ईयर क्राइसिस। नेक्स्ट है डेलिमिनेशन, जो डेलिमिटेशन कमीशन है एसोसिएटेड है इलेक्शन कॉन्स्टिट्यूएंसी से, अदर बैकवर्ड क्लास से, माइनॉरिटी से या एंग्लो इंडियन से। So right answer is election electoral constituencies हो जाएगा आपका। परिसीमन आयोग आप सबको पता ही सीमाएं तय करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है जो आइडिया है क्लैश ऑफ सिविलाइजेशन का वो फर्स्टली किसने दिया था? वॉन न्यूमैन ने दिया था, हंटिंगटन ने, वॉलस्टीन ने या फ्रांसिस फुकुयामा ने? तो जो ये आपका क्लैश ऑफ सिविलाइजेशन है, जब हंटिंगटन ने फ्रांसिस फुकुयामा को क्रिटिक किया था तब उन्होंने ये दिया। इसका right answer option number B होगा। और सैमुअल हंटिंगटन फ्रांसिस फुकुयामा को क्रिटिक करते हैं और कहते हैं कि एक दिन संस्कृतियां टकराएंगी, एक दिन क्लैश जरूर होगा, है ना, सभ्यताओं का टकराव जरूर होगा।
उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, यहाँ पर आइडेंटिफाई करना है आपको गलत पेयर। तो A I T U C worker से रिलेटेड है, बी के you farmers है, आई बी ए बैंकर्स है और सेवा टीचर्स है। तो सेवा अगर आप देखोगे तो सेवा जो है वो क्या है, जब हम सेवा की बात करते हैं तो ये जिसकी फुल फॉर्म जो हो जाएगी सेवा की, मन में याद करिए, वेरी गुड, क्या होगी आपको पता है? सेवा जो है वो एनजीओ है, है ना, ये एनजीओ है, नॉन गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है, सेल्फ एम्प्लॉयड विमेन एसोसिएशन। क्या है? सेल्फ एम्प्लॉयड विमेन एसोसिएशन 1972 में बना था, इंडिया का ही एक एनजीओ है, ठीक है, ये ध्यान रखना। Right answer option number D हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, जो आर्टिकल 280 है वो किससे रिलेटेड है? फाइनेंस कमीशन से, इलेक्शन कमीशन से, इमरजेंसी प्रोविजन से या ordinance power of the president से। मैंने आप लोगों को कल रात में ही आपको सारे आर्टिकल्स कराए हैं। अगर आप में से कोई भी बच्चा जिसने वो आर्टिकल वाली क्लास नहीं देखी है तो ज़रूर जाओ और आर्टिकल वाली वो क्लास देखो, आपको सच में हंड्रेड एंड वन परसेंट श्योर आपको वो क्लास बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल रहेगी आपके लिए, क्योंकि वहां से क्वेश्चन जरूर आएगा। सो 280 जो है वो आपका किससे है? Finance commission of India. State finance commission किसमें है? तो 243 के आई में है ना, स्टेट फाइनेंस कमीशन है 243 के आई में। चलो अब आप लोगों के लिए क्वेश्चन नेक्स्ट है कि कौन सा टर्म एसोसिएटेड है अपवर्ड मोबिलाइजेशन से? तो निम्न में से कौन सी शब्दावली ऊपरी गतिशीलता से संबंधित है? लिबरलाइजेशन, पॉलिटिसाइजेशन, संस्कृताइजेशन या ग्लोबलाइजेशन। संस्कृताइजेशन से आपको एम जो श्रीनिवास हैं, एम श्रीनिवास, वो याद आए होंगे, है ना, वेरी गुड। तो जो अपवर्ड मोबिलाइजेशन, ऊपरी गतिशीलता किससे रिलेटेड होगी? ऑप्शन नंबर सी से, बिल्कुल संस्कृताइजेशन से, ठीक है, संस्कृतिकरण से। संस्कृतिकरण से क्या है? ऊपरी गतिशीलता। नेक्स्ट है होमवर्क के लिए क्वेश्चन, इसका आंसर आपको करना है। प्रेयर्स, पिटीशन, प्रोटेस्ट, ये पॉलिटिक्स एंड प्रोग्राम ऑफ प्रार्थना, याचिका, विरोध किसकी नीतियों के कार्यक्रम थे? मॉडरेट्स के, एक्सट्रीमिस्ट के, रेडिकल्स के या रेवोल्यूशनरीज के? इसका आंसर कमेंट बॉक्स में करना है आपको। इसके अलावा daily plus and special classes Unacademy पे हो रही हैं। रिवीजन कोर्स सुबह 11 ए एम है, इसकी क्लास आज सुबह है 11 बजे। रिवीजन कोर्स political science पर चल रहा है आपका, इसकी क्लास 1 पी एम है 1 बजे, ठीक है। और स्पेशल क्लास क्विक डिस्कशन चल रहा है इस पर।
Four P M marathon series आप लोगों की चल रही है एट पी एम जो भी स्टूडेंट आना चाहें आ सकते हैं, प्लस Subscription ले सकते हो और यूज़ कोड करना meenakshiLIVE। ये वन मंथ वाला तेईस, ये तेईस सौ समथिंग का पड़ेगा, तीन महीने वाला पाँच हज़ार समथिंग, छः महीने वाला नौ हज़ार, बारह महीने वाला बा-, बारह हज़ार समथिंग का पड़ेगा, ठीक है। तो ये आ सकते हो आप लोग। आइकॉनिक लेना चाहते हो आइकॉनिक ले सकते हो और use code meenakshiLIVE for getting ten percent discount and don't forget to subscribe our channel. And इस डिस्क्रिप्शन के डिस्क्रिप्शन में, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने आप लोगों को टेलीग्राम का लिंक दे रखा है, वहाँ टेलीग्राम ज्वाइन कर सकते हो आप लोग। Thank you and thanks for watching. Bye bye to work. Thank you.